आज जून माहिनाचा शेवट सार अभीबार आणि पंतपरथा नरेंद्र बोधी काहिक शनातस मन की बात या कारेक्रमात देशवानशे अंशियाता सम्वाज सात्ताय पाउयात आपसे देश के एक ऐसे जनांदुलन की चर्चा करना चाहता हूँ जिसका देश के हर नागरिक के जीवन में बहुत महत्पा है लेकिन उससे पहले मैं आज की पीडी के नवजवानों से 24-25 साल के युवाओं से एक सवाल पूछना चाहता हूँ और सवाल बहुत गंबीर है और मेरे सवाल पर जुरूर सोचिए क्या आपको पता है कि आपके माता-पिता जब आपकी उम्र के थे तो एक बार उनसे जीवन का भी अधिकार चिन लिया गया था आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है ये तो असंबव है लेकिन मेरे नवजवान साथियों हमारे देश में एक बार ऐसा हुआ था ये बरसों पहले 1975 की बात है जून का वही समय था जब एमर्जन से लगाई गई थी आपात का लागू किया गया था उसमें देश के नागरिकों से सारे अधिकार छिन लिये गए थे उसमें से एक अधिकार सम्विधान के आर्टिकल 21 के तहट सभी भारतियों को मिला राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टि भी था उस समय भारत के लोकतंत्र को कुचल देने का प्रयास किया गया था देश की अधालते हर समयधानिक संस्ता प्रेश सब पर नियंत्रन लगा जिया गया था सेंसर सिप की ये हालत थी कि बिना स्विक्रूती कुछ भी छापा नहीं जा सकता था मुझे आध है तब मशूर गायक किसोर कुमार जी ने सरकार की भावाई करने से इंकार किया तो उन पर बेन लगा दिया गया रेडियो पर से उनकी एंट्री हटा दी गई लेकिन बहुत कोशिशों हजारों गिरपतालियों और लाखों लोगों पर अत्याचार के बाद भी भारत के लोगों का लोग तंत्र से विश्वा डिगा नहीं रती भर नहीं डिगा भारत के हम लोगों में सद्यों से जो लोग तंत्र के संसकार चले आ रहे हैं जो लोगतांत्रिक भाववना हमारी रग रग में है आखिर कर जीत उसी की हुई भारत के लोगों ने लोगतांत्रिक तरीके से ही इमर्जंसी को हटा कर वापस लोगतंत्र की स्थापना की ताना साही की मानसिक्ता को ताना साही वृत्ती प्रवुत्ती को लोग तांत्रिक तरीके से प्राजित करने का ऐसा उधारन पूरी दुनिया में मिलना मुश्किल है इमर्देंसे के दोरान देश वासियों के संगर्स का गवा रहने का साजेदार रहने का सवभाग्य मुझे भी मिला था लोग कंत्र के एक सैनिक के रूप में है आज जब देश अपनी आजादी के 75 वर्ष का परव मना रहा है अमरित महोत्सव मना रहा है तो आपातकार के उस भयावध दौर को भी हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए आने वाली पीडियों को भी भूलना नहीं चाहिए अमरित महोत्सव सैक्डो वर्षों की गुलामी से मुक्ति की विजे गाता ही नहीं बल्कि आजादी के बाद के 75 वर्षों की यात्रा भी समेटे हुए है इत्यास के हर अहम पढ़ाव से सिखते हुए ही हम आगे बढ़ते है मेरे प्यारे देशवासियों हम में से शायद ही कोई ऐसा हो जिसने अपने जीवन में आकास से जुड़ी कल्पनाएं न की हो बच्पन में हर किसी को आकास के चांद तारे उनके कहानिया आकरसिक करती है युवाओं के लिए आकास छुना सपनों को साकार करने का परियाय होता है आज हमारा भारत जो इतने सारे क्षेत्रों में सफलता का आकास छु रहा है तो आकाश या अंत्रीक इससे अचुता कैसे रह सकता है बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए है देश की इनी उपलब्दियों में से एक है इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्मा एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए अवसरों को प्रमोट कर रही है इस सुरुआत में हमारे देश के युवाओं को विशेश रुप से आकरशित किया है मुझे बहुत से नवजवानों के इस से जुड़े संदेश भी मिले है कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़क्वाटर के लोकारपन के लिए गाया था तो मैंने कई युवा स्टार्टप्स के आइडियाद और उत्सा को देखा मैंने उनसे काफी देर तक बात्चित भी की आप भी जब इनके बारे में जानेंगे तो हैरान हुए बिला नहीं रह पाएंगे जैसे की स्पेस स्टार्टप्स की संख्या और स्पीर को ही ले लीजे आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में स्टार्टप के बारे में कुछ सोचता तक नहीं था आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है इस सभी स्टार्टप्स ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था या फिर प्राइवेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था उधार के लिए चेन्नेई और हैदराबाद के दो स्टार्ट अपस है अगनिकूल और स्काइरूट ये स्टार्ट अपस ऐसे लाउंच वेहिकल विक्सित कर रही है जो अंतरीक्ष में छोटे पेलोड्स लेकर जाएंगे इससे स्पेस लाउंचिंग की कीमत बहुत कम होने का अनुमान है ऐसे ही हैदराबाद का एक और स्टार्ट अप त्रू स्पेस सेट्रिलाइट डिप्लोयर और सेट्रिलाइट के लिए हाइट टेक्नलोरजी सोलर पैलर्स पर काम कर रहा है मैं एक और स्पेस टार्ट अप दिगंतरा के तनवीर एहमत से भी मिला था जो स्पेस के कच्चरे को मैप करने का प्रयास कर रहे है मैंने उन्हें एक चैलेंज भी दिया है कि वो ऐसी टेक्नलोरजी पर काम करें जिस स्पेस के कच्चरे का समाधान निकाला जा सके दिगंतरा और द्रूप स्पेस दोनों ही तीस जुन को इस रोग के लाउंच वहिकल से अपना पहला लाउंच करने जा रहे हैं इसी तरह बैंगलूरू के एक स्पेस स्टार्ट अप एस्ट्रॉम की फाउंडर नेहा भी एक कमाल के आइडिया प्रकाम कर रही है ये स्टार्ट अप ऐसे फ्लेट एंजीना बना रहा है जो नए कवल छोटे होंगे बलकि उनकी कौस भी काफी कम होगी इस टेक्लोलोजी की डिमान पूरी दुनिया में हो सकती है साथियों इन स्पेस के एक आरकम में मैं मैसाना की स्कूल स्टूडेंट बेटी तन्वी पटेल से भी मिला था वो एक बहुती छोटी सेटिलाइट पर काम कर रही है जो अगले कुछ महिनों में स्पेस में लौंच होने जा रही है तन्वी ने मुझे गुजराती में बड़ी सरलता से अपने काम के बारे में बताया था तन्वी की तरह ही देश के करीब साड़े साथ सो स्कूल स्टूडेंट अमरित महुसों में ऐसे ही पचतर सेटिलाइट पर काम कर रहे है और भी खुशी की बात है कि इन में से जादातर स्टूडेंट देश के छोटे शहरों से है साथियों ये वही युवा है जिनके मन में आज से कुछ साल पहले स्पेस सेक्टर की छवी किसी सिक्रेट मिशन जैसी होती थी लेकिन देश ने स्पेस रिफॉर्म्स किये और वही युवा अब अपनी सेटिलाइट लाँच कर रहे है जब देश का युवा आकास छुने को तयार है तो फिर हमारा देश कैसे पीछे रह सकता है मेरे पहरे देश वासियों मन की बात में अब एक ऐसे विशे की बात जिसे सुनकर आपका मन प्रफुलित भी होगा और आपको प्रेणा भी मिलेगी बीते दिनों हमारे अलम्पिक गोल्ड मेडल विजेता निरज चोपड़ा फिर से सुर्खियों में चाहे रहे अलम्पिक के बाद भी वो एक के बाद एक सफ़ता के नए नए किरतेवान स्थापित कर रहे है फिन्लेंड में निरज ने पावो नुर्मी गेम्स में सिल्वर जीता यही नहीं उन्होंने अपने ही जैवलीन थोके रिकॉर्ड को भी तोड़ दिया कोवर्टोन गेम्स में नीरज ने एक बार फिर गोल जीत कर देश का गवरो बढ़ाया यह गोल उन्होंने ऐसे हालोतों में जीता जब वहां का मौसम भी बहुत खराब था यही होशला आज के युवा की पहचान है स्टार्ट अप से लेकर स्पोर्ट्स वर्ल तक भारत के युवा नए नए रिकॉर्ड बना रहे हैं अभी हाल में ही आयोजित हुए खेलों इंडिया यूद्स गेम्स में भी हमारे खेलाडियों ने कई रिकॉर्ड बनाए आपको जानकर अच्छा लगेगा कि इन खेलों में कुल बारा रेकॉर्ड टूटे हैं ABP माजा उगडा डोले बगा नीट